नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं कि अभी हाल ही में टोयोटा ने मिराई कार को लॉन्च कर दिया है और इस मिराई कार की कीमत कितनी है और इसको आप किस प्रकार खरीद सकते हैं और इसके अंदर आपको क्या फीचर मिलने वाले हैं। यदि हम इसके फीचर की बात करें तो एक बहुत बड़ा फीचर आपको इसमें नज़र आएगा। तो साथियों, यह कार आपको Hydrogen फ्यूल बेस्ड के आधार पर आधारित है। हाँ जी साथियों, इस कार को चलाने के लिए आपको इसमें कोई भी किसी भी प्रकार का petrol, diesel, electricity, lithium ion battery वगैरह कोई भी इसके अंदर यूज नहीं की जाती। यह कार हमारा जो भविष्य का ईंधन है Hydrogen, Hydrogen के साथ इस कार को यूज किया जाता है। तो साथियों, आपको इस वीडियो के माध्यम से हम बताने वाले हैं कि हमारे देश के केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी ने इस कार को लॉन्च किया है और यह कार को लेकर वह संसद के अंदर भी गए हैं। यह जो समाचार है सुर्खियों में काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट रहा। तो साथियों, हम आपको बताने वाले हैं कि इस मिराई कार के अंदर ऐसा क्या फंक्शन यूज होता है कि जिसके कारण इस कार की वैल्यू दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की कर रही है। और इस कार की यदि हम बात करें तो आपको लगभग बहुत ही कम खर्च के साथ बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा माइलेज के साथ यह कार आपको मिल जाती है। साथियों, यह कार Hydrogen गैस के साथ चलती है और Hydrogen की यदि हम बात करें तो Hydrogen का प्राइस लगभग 600 से 800 रुपये प्रति किलो मिलता है। तो साथियों, 800 रुपये लीटर Hydrogen हमें मिल जाती है और 800 रुपये Hydrogen के अंदर हमारी कार लगभग 600 किलोमीटर का सफ़र तय करती है। तो देखिए साथियों, 800 रुपये में आपकी कार 600 किलोमीटर का सफ़र तय करती है, यानी कि आपको लगभग एक किलोमीटर की यदि हम खर्च की बात करें तो आपको यहाँ पर एक से डेढ़ रुपये यहाँ पे बड़ी मैक्सिमम से मैक्सिमम आपका यहाँ पे खर्च होने वाला है। यानी कि अब आपको पेट्रोल खर्च करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। एक बहुत ही शानदार पिकअप के साथ आपको यह कार मिलने वाली है और इस कार को टोयोटा ने अभी हाल ही में लॉन्च किया है। यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो विदेशों में इसके प्राइस लग्जरी कार के बराबर है, यानी कि लगभग यूएसए के अंदर इस कार को पिचहत्तर हज़ार डॉलर में खरीदा जाता है। तो यदि हम उसकी भारतीय करेंसी में इसकी हम बात करें तो लगभग बयालीस लाख रुपए में हमारे भारत में यह कार हमको मिलेगी। लेकिन अभी हमारे देश के नितिन गडकरी जी ने वादा किया है कि हर भारतीय के हाथ में हर भारतीय को यह कार दिलाने का उन्होंने वादा किया है। जिनकी इनकम एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम है उनके लिए तो नितिन गडकरी जी ने बहुत अच्छा मौका यहाँ पर दिया है। यदि आपकी इनकम भी सालाना एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम है तो आपको यह कार ऑफर के तहत मिलने वाली है। और आपको इसके अंदर क्या ऑफर मिलने वाला है, ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें। और साथियों, नितिन गडकरी जी ने कहा है कि हमारा भविष्य का जो ईंधन है उसको Hydrogen को माना जाता है और Hydrogen गैस के ऊपर आधारित अब यह कार हमारे भारत में दौड़ेगी ही नहीं बल्कि हेलीकॉप्टर की तरह उड़ने वाली है। तो हाँ जी साथियों, इलेक्ट्रिकल जो कार आती है उसको भी अब यह कार पीछे छोड़ने वाली है। नेक्स्ट आने वाले ईयर में इतनी तेज़ी से इसके ऊपर कार्य हो रहा है कि हर भारतीय के पास, हर गरीब लोगों के पास Hydrogen फ्यूल बेस्ड आधारित जो कार है उनके पास होने वाली है। तो साथियों, नितिन गडकरी जी ने बताया कि हमारे देश में पेट्रोल और डीजल से चलने वाली गाड़ियों के कारण ग्लोबल वार्मिंग पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा है, जिसके कारण गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो रही है। और उस गर्मी से निपटने के लिए और हमारे देश में ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए, प्रदूषण को कम करने के लिए और इन कार से होने वाले शोर को कम करने के लिए बहुत ही बढ़िया यहाँ पर Hydrogen फ्यूल बेस्ड जो आधारित कार है उसको मार्केट में लॉन्च किया जा रहा है। आपने दसवीं क्लास में पढ़ा होगा कि Hydrogen के अंदर जब हम ऑक्सीजन के मिश्रण को मिलाते हैं तो एक रासायनिक अभिक्रिया होती है और उस रासायनिक अभिक्रिया के तहत बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलती है और उसके साथ साथ पानी भी इस अभिक्रिया में बनता है। तो उसी रासायनिक अभिक्रिया का इस हाइड्रोजन कार के अंदर यूज किया गया है। Hydrogen तो हमें हमारे फिलिंग स्टेशन से भरवा लेनी है और ऑक्सीजन हमें हमारे वातावरण से मिलने वाली है। तो Hydrogen और ऑक्सीजन के मिश्रण से बहुत ज़्यादा जो एनर्जी बनने वाली है उस एनर्जी से यह कार दौड़ेगी और इसके साथ साथ इस रिएक्शन में जो पानी बनेगा वो हम हमारे पीने योग्य यूज़ भी कर सकते हैं या फिर हम उस पानी को हमारे खेत में पौधों में भी यूज़ कर सकते हैं। तो साथियों, यहाँ पर इतनी ज़्यादा मात्रा में पानी नहीं निकलता। पानी की यदि हम बात करें तो लगभग यहाँ पे चंद बूंदे ही पानी के रूप में इस रिएक्शन के द्वारा निकलती है। नितिन गडकरी जी ने बताया कि अब हमारे देश में जिस प्रकार पेट्रोल और डीजल के पेट्रोल पंप है, सेम उसी तरह उसी पद्धति पर आधारित अब हमारे देश में Hydrogen फ्यूल बेस्ड जो फिलिंग स्टेशन है वो बनने जा रहे हैं। जैसे ही हमारे देश में filling station hydrogen filling station बन जाते हैं उसके बाद हम इस कार को लॉन्च करने वाले हैं। और इस कार का प्राइस कितना रहने वाला है वो तो जैसे ही हमारे देश में यह कार लॉन्च होएगी तभी हम आपको बता पाएंगे। यदि आप भी जानना चाहते हैं कि यह कार कितने रुपए में मिलने वाली है तो आप हमारे इस अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो में आप मिराई टोयोटा की गाड़ी जो अभी लॉन्च होने वाली है, Hydrogen फ्यूल बेस्ड आने वाली गाड़ियों का आप प्राइस बड़ी आसानी से जान सके।
और साथियों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, आप हमें लाइक, शेयर और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। और साथियों, नितिन गडकरी जी की इस सोच को आप कहां तक और कितना सही मानते हैं, इसके बारे में आप अपनी राय कमेंट के माध्यम से ज़रूर दें। और साथियों, बताया जा रहा है कि इस कार के आने के बाद हमारा वातावरण बिल्कुल साफ रहेगा और यह कार बिल्कुल भी प्रदूषण नहीं करेगी और प्रदूषण न करने के साथ साथ यह ज़्यादा शोर शराबा भी नहीं करती।